पूर्व विधानसभा अध्यक्ष एवं भाजपा नेता प्रेम प्रकाश पांडेय ने sarguja में पत्रकार वार्ता कर प्रदेश की सत्तासीन कांग्रेस पर कई गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने सीएम बघेल के युवाओं से भेंट मुलाकात कार्यक्रम पर चुटकी लेते हुए कहा कि युवाओं को बेरोजगारी भत्ता के नाम पर कांग्रेस सरकार ने केवल ठगा है। sarguja में लगभग 60 हजार युवा बेरोजगार पंजीकृत हैं, लेकिन बेरोजगारी भत्ता केवल 3500 युवाओं को मिल रहा है, बाकी को क्यों नहीं दिया जा सका, इसकी कोई जानकारी सत्ता में बैठे लोगों के पास नहीं है। साथ ही जिन 3500 युवाओं को मिल रहा है उन्हें भी केवल अप्रैल 2023 से दिया जा रहा है, बाकी 4 साल का क्यों नहीं दे रही सरकार, इसका जवाब नहीं है। यह पूरी सरकार झूठ का पुलिंदा है। युवाओं को सरकार से सवाल करना चाहिए।
युवा लोग तो खुद ही ठगे ठगाए बैठे हैं, उनको तीस हज़ार, पंद्रह हज़ार करोड़ मिलना था इनके अनुसार। अगर पूरे रजिस्टर्ड के हिसाब से होगा तब तो सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार करोड़ होता, और मात्र तीन सौ करोड़ बजट में रखे हैं, ढाई सौ करोड़ मेन बजट में रखे थे, पचास करोड़ जो है अभी शायद सप्लीमेंट्री में डाले हैं। तो ये तो यहीं का आंकड़ा बता रहा है कि लगभग साठ हज़ार रजिस्टर्ड हैं और मात्र पैंतीस सौ लोगों को मिल रहा है। अब ये तो कितना परसेंट हो गया। बाकी बेरोज़गार पैंतीस सौ जिनको ये बेरोज़गारी भत्ता वो भी अभी कुछ महीने से दे रहे हैं। इन पैंतीस सौ का भी जितना दे रहे हैं, अगर मान लो यही तीन सौ करोड़ भी अगर इनका सही था तो तीन सौ करोड़ रुपया के हिसाब से इन्हीं पात्र बच्चों को पिछले पाँच साल का भी देते तो पंद्रह सौ करोड़ होता। तो इनका बारह सौ करोड़ खा गए जो पात्र थे, इनके अनुसार जो पात्रता है। तो ये जो घुमाने का, छल करने का जो प्रयास है, बाकी का तो छोड़ दो, जो पात्र थे इन्होंने तो कहा था कि देंगे, तो दो हज़ार उन्नीस से दिए रहते तो बारह सौ करोड़ तो इन्हीं का और मिलता, कम से कम इन्हीं को दे दे बारह सौ करोड़ तो मान लिया जाएगा कि चलो भाई बाकी सब छोड़ दिया जाए।
वहीं बिजली के दर पर सरकार को घेरते हुए प्रेम प्रकाश पांडेय ने कहा कि सरकार ने बिजली बिल हाफ करने की वायदा किया था, जबकि यह अप्रैल में 5%, मई में 10% और जून में 15% से अधिक बिजली के दर में इजाफा हुआ। बिजली बिल हाफ के नाम पर यह सरकार जनता से झूठ बोल रही है।
भूपेश सरकार ने जो घोषणा किया था कि अप्रैल महीने में इस वर्ष बिजली बिल नहीं बढ़ाएंगे, पिछले दरवाजे से अप्रैल में पाँच परसेंट से ऊपर, मई में दस परसेंट से और जून में पंद्रह दशमलव दो परसेंट बिजली का बिल बढ़ा दिया, जो अप्रैल का मई, जून में, मई का जुलाई में और जून का अगस्त में अब कटना चालू हो गया है। अब तक भूपेश सरकार जो झूठ बोल रही थी कि बिजली बिल में हम हाफ योजना लागू कर रहे हैं, लगभग पाँच वर्षों में 400 यूनिट तक ही 580 रुपये की वृद्धि इन्होंने कर दी है, जो प्रत्येक एक उपभोक्ता पे है। और आने वाले समय में जो C S P D C L का घाटा 2528 करोड़ हुआ है, जिसको आगे ट्रांसफ़र किया गया है, इसके बिल में भी जो लगभग एक दशमलव छः दो परसेंट का है वो कैरी फॉरवर्ड हुआ है, तथा चार परसेंट जो स्टील सेक्टर को सब्सिडी न देने और उनके टेरिफ को 25 परसेंट कम करने के कारण आम उपभोक्ताओं पर जो अतिरिक्त भार पड़ रहा है, सरकार आंकड़ों की बाजीगरी करके लोगों की जेब से पैसा निकाल रही है, लोगों को धोखे में रख करके।
वहीं प्रेम प्रकाश पांडेय ने सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा कि पूरी सरकार भ्रष्टाचार में डूबी हुई है। इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि सीबीआई ने 2019 से अब तक 28 बार राज्य सरकार को पत्र लिखकर विभिन्न मामलों की जांच की अनुमति मांगी है। सरकार ने एक भी मामले में जांच का निर्देश नहीं दिया।
सीबीआई ने 28 बार जनवरी 19 से लेकर के राज्य सरकार को पत्र लिखा है, जांच के लिए विभिन्न मामलों में उन्होंने अनुमति मांगी, लेकिन इस सरकार ने कोई अनुमति नहीं दी है। तो भ्रष्टाचार कितना है?
वहीं भाजपा के घोषणा पत्र पर कहा कि यह पूरी तरह जन आकांक्षाओं के अनुरूप घोषणा पत्र रहेगा। केंद्र में बैठी हमारी सरकार ने लगातार धान के समर्थन मूल्य में वृद्धि करते हुए किसानों की आय को बढ़ाने का कार्य किया है। साथ हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को धन्यवाद करते हैं, जिन्होंने इस वर्ष एक करोड़ तीस लाख मैट्रिक टन धान खरीदने की घोषणा की है।
देखिए, बीजेपी का घोषणा पत्र पूरे जन आकांक्षाओं के अनुरूप रहेगा और धान हम इस देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी को कोटिशः बधाई देते हैं कि उन्होंने एक करोड़ तीस लाख टन इस साल धान खरीदने का निर्णय लिया है और पिछले चार सालों में लगभग साढ़े चार सौ रुपये से भी ज़्यादा उन्होंने एमएसपी बढ़ाया है। ये तो मात्र जो बोले थे कि हम दस हज़ार रुपया पर ईयर बढ़ाएँगे पर एकड़ में, तो उस हिसाब से जब सत्रह सौ रुपया हमारा धान का था, सत्रह सौ कुछ रुपया, तो लगभग साढ़े सात सौ रुपया पर क्विंटल हमारा बढ़ रहा था। लेकिन बाईस तेईस तक आकर के वो साढ़े पाँच सौ हो गया। तो ये तो हमारे जो था उसको घटाएँ।
साथ ही भाजपा नेता प्रेम प्रकाश पांडेय ने विभिन्न मुद्दे पर सरकार को घेरा तथा कहा कि यह पूरी सरकार झूठ के पुलिंदे पर टिकी हुई है, जिसे जनता आगामी चुनाव में उखाड़ फेंकेगी।